है गाई वेलकम तो दैंड रॉइड गाइड चैनल एंड आज के इस वीडियो मैं आपको गूगल पिक्सल 9 और गूगल पिक्सल 9 प्रो को कंपेर करको आपका जो Confuse की इन दॉनों स्मार्पोन में क्या क्या है उसको मैं क्लेर करने वाला हूँ इस में आपको 18,000 का डिपैरैंश मिलने वाला है और सबसे पहले इस में इसमें 30,000 रुपीज का डिफरैंश मिलने वाला है और जो specs differences है, वो मैंने point out किया है, तो total 6 आपको top differences देखने को मिलेंगे, जिसको आप consider करकर आपका confusion है, वो clear हो पाएगा, सबसे पहले बात करते है specs का, तो Google Pixel 9 का specs आप देख सकते हैं, Google Pixel 9 Pro, ये दोनों smart phones के specs side by side आप screen पे देख सकते हैं, ये दोनों smart phones में total 6 differences दिये गया है, वो क्या है, सबसे पहले difference है display में, display जो Google Pixel 9 का है, वो है 6.3 इंच का Full HD Plus OLED डिस्पले और Google Pixel 9 Pro में आपको 6.3 इंच का 1.5K LTPO OLED डिस्पले दिया गया है, दूसरा difference brightness में है, Google Pixel 9 में आपको 2700 nits का peak brightness मिलता है, और Google Pixel 9 Pro में आपको 3000 nits का, जो तीसा difference है वो है back camera में, Google Pixel 9 में आपको पीछे का side dual camera दिया गया है, 50 Megapixel का OIS lens और उसके साथ 48 Megapixel, और Google Pixel 9 Pro में आपको 50 Megapixel plus 48 plus 48 का आपको triple camera का support Google Pixel 9 Pro में दिया गया है, और front camera पर बात करते हैं, तो यहां पर एक major difference है, कि Google Pixel 9 में आपको 10.5 Megapixel का front camera दिया गया है, और Google Pixel 9 Pro है, उसमें आपको 42 Megapixel का front camera selfie camera दिया गया है Google Pixel 9 Pro में, और जो पांच्वा difference है वो है wireless charging को लेकर, Google Pixel 9 में आपको 15 Watt का wireless charging मिलता है और Google Pixel 9 Pro है, उसमें आपको 21 Watt का wireless charging दिया गया है और जो लास्ट difference है वो है इसके price में Google Pixel 9 जो है, इन दोनों स्मार्टफोन में total 9 differences है और यह जो टॉप 6 जो है वो differences मैंने आपको बता है इनको ही आप जो वो consider करकर एक आपना better जो है आप twice कर सकते है कि कौन सा phone लेना चाहिए Google Pixel 9 या Google Pixel 9 Pro, differences जो है वो तीन major point पर है display, back camera, front camera यह तीन major differences है और यह display जो है इसमें आपको quality भी मिलता है 1.5K का और इसका brightness भी काफी जादा है तो यह सब देखते हुए Google Pixel 9 Pro जो है वो 30,000 रुपीज एक्सपेंसिव है in compared to Google Pixel 9 and Google Pixel 9 में आपको overall अच्छा जो है आपको package मिल रहा है जिसमें सब कुछ बहतरीन मिलेगा display जो है उसमें थोड़ा बहुत जब आपको compromise करना होगा और front camera जो है वो बहुत ज्यादा कम है 10.5 Megapixel का camera दिया गया front camera Google Pixel 9 में जो Google Pixel 9 Pro है उसमें आपको 42 Megapixel का तो यह काफी जो है एक huge gap जो है वो create कर रहा है so guys मेरा मनना है कि इन दोनों smartphone में से जो smartphone आपको पसंद आए वो आप purchase कर सकते हैं क्योंकि दोनों ही अपने price पर justify कर रहे है and Google ने एक और promise किया है कि Google में आपको Android 14 अभी out of the box मिलेगा और उसके साथ top 7 major updates आपको इस phone में मिलेंगे like Android 14 के बाद 15, 16, 17 ऐसे आएगा तो top 7 major differences जो आएंगे Android में वो आपको यह update करकर देंगे अपने phones में क्योंकि Google के तरफ से यह आता और Android जो है वो आपको Google के तरफ से मिलता है तो यहां पे वो अपने phone को ज्यादा support करने के लिए और ज्यादा उसके usability बढ़ाने के लिए ताकि customers उसको ज्यादा दिन तक यूज करें इसक उसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और और सारे वीडियो को देखने के लिए आप end screen पर देख सकते हैं वहां से आप और जादे वीडियो को जो आप देख सकते हैं करें देख सकते हैं